नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। आज अपन पढ़ेंगे कुछ important questions for RCDF vacancy, specially for the dairy technician. ठीक है, Dairy technician के एग्जाम के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में अपन यहाँ पे देखेंगे, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों और उनके उत्तरों की जानकारी लेंगे, किस प्रकार के एग्जाम में अपने क्वेश्चन आएंगे उनकी जानकारी लेंगे। ठीक है, तो ये एक मॉडल प्रकार का वीडियो बना रहा हूँ मैं। अगर ये वीडियो आगे सक्सेस रहता है, अच्छा चलता है, तो आगे इस टाइप के क्वेश्चन और डाले जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन बैंक बना के मैं अधिक से अधिक क्वेश्चन डालने की कोशिश यहाँ पे करूँगा। तो आज का ये टॉपिक रहेगा अपना important question for RCDF vacancy specially for dairy technician. तो देखिए, पहला प्रश्न है इसमें अपना, डेयरी उपकरण बनाने के लिए उपयोगी नॉन फेरस मेटल है। ठीक है, यानी डेयरी उपकरण बनाने के लिए कौन सा मेटल है जो कि नॉन फेरस है, यानी आयरन नहीं होना चाहिए वो। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं अपने को, एलो स्टील हो गया, कॉपर है, एल्यूमिनियम है, रबर है। ठीक है, एलो स्टील में अपन जानते हैं आयरन होता है, कॉपर नॉन फेरस है परंतु इससे किसी प्रकार का डेयरी उपकरण नहीं बनाते। ठीक है, डेयरी उपकरण बनाने के लिए कॉपर का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। एल्यूमिनियम है, ये बिल्कुल सही आंसर हो सकता है इसका, नॉन फेरस मेटल है ये। ठीक है, चौथा ऑप्शन देखिए रबर। रबर भी एक प्रकार से नॉन फेरस ही प्रोडक्ट है, नॉन फोरस नॉन फेरस मटेरियल है जिससे डेयरी उपकरण बनाए जाते हैं, परंतु ये मेटल नहीं है। ठीक है, अपने से क्वेश्चन में क्या पूछा है कि नॉन फेरस मेटल कौन सा है, तो यहाँ पे अपना जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, एल्यूमिनियम हो जाएगा। ठीक है, नॉन फेरस मेटल कौन कौन सा होता है, एल्यूमिनियम होता है। ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डेयरी उपकरण बनाने के लिए उपयोगी है। डेयरी उपकरण बनाने के लिए उपयोगी है, ऑप्शन अपने को दे रखा है ए I S I. ठीक है, इसकी विभिन्न सीरीज दे रखी है। ए I S I क्या होता है, ठीक है, जिन लोगों ने वो वीडियो देखा होगा डेयरी उपकरण वाला उनको पता है, American Institute of Steel and Iron. ठीक है, या मैं इसको बोल सकता हूँ American Institute of Steel and Iron. तो यहाँ पे देखिए अपने को पता है या अपन ने क्या पढ़ा था वहाँ कि जो डेयरी इक्विपमेंट्स होते हैं वो A S I three hundred series के बने होते हैं। तो इसका आंसर अपन कर देंगे फोर्थ, डी आंसर इसका हो जाएगा, A S I three hundred. अपन ने वहाँ पढ़ा भी था A S I three zero four से विभिन्न प्रकार के डेयरी उपकरण बनाए जाते हैं। ठीक है, ऐसा पढ़ा था अपन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें डेयरी उपकरण बनाने के लिए प्रयुक्त स्टील में कार्बन होना चाहिए। ठीक है, जो एलो स्टील होती है, डेयरी उपकरण बनाने के लिए जो एलो स्टील काम में लेते हैं उसमें कार्बन कितना होना चाहिए। तो देखिए यहाँ ऑप्शन दे रखा है अपने को ten percent, sixteen percent, four to five point five to two percent. तो अपने को क्या पता है कि एलो स्टील में कार्बन कितना मिक्स करते हैं, point five to two percent. तो इसका आंसर क्या हो गया, point five to two percent. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें एलो स्टील में निकल का प्रतिशत होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है कि एलो स्टील स्टील में निकल कितना मिलाया जाता है। अपन ने पढ़ा था कि एलो स्टील में निकल भी मिलाते हैं, क्रोमियम भी मिलाते हैं और भी अन्य धातुएं भी मिलाई जाती है। अब यहाँ पे अपने को क्या ध्यान में रखना था, मैंने बोला भी था कि निकल का क्वेश्चन एग्जाम में आता है, निकल एंड क्रोमियम का परसेंटेज पूछा जाता है, ठीक है। तो इसमें निकल कितना परसेंट होता है, आठ परसेंट होता है और क्रोमियम कितना होता है, अट्ठारह परसेंट होता है, ठीक है। इसमें डाउट भी था जो मैंने अगले वीडियो में क्लियर कर दिया था, ठीक है। तो इसमें क्या ध्यान रखना है, निकल कितना मिलाना है अपने को, आठ प्रतिशत मिलाना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डेयरी उपकरण बनाने के लिए कौन सा अधात्विक पदार्थ उपयोगी नहीं है, ठीक है। क्या क्या पूछा है इसने कि डेयरी उपकरण बनाना है अपने को, अधात्विक पदार्थ होना चाहिए, मतलब नॉन मेटेलिक होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है इसमें, उपयोगी नहीं है, उपयोग में नहीं आता। तो डेयरी उपकरण बनाने के लिए कौन सा अधात्विक पदार्थ, अधात्विक होना चाहिए। देखिए रबर, कांच, प्लास्टिक, लकड़ी सभी अधात्विक है, पहली चीज़ क्लियर हो गई। अब उपयोगी नहीं है तो रबर भी काम में लेते हैं अपन, कांच भी काम में लेते हैं, प्लास्टिक से भी बनाते हैं डेयरी उपकरण, जबकि लकड़ी, ठीक है, लकड़ी से अपन कोई डेयरी उपकरण नहीं बनाया जाता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लकड़ी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, एल टी एल टी प्रकार के पाश्चुराइजेशन में ताप व समय होता है। क्या क्या पूछा इसने अपने को, एल टी एल टी यानी लो टेम्परेचर लॉन्ग टाइम, जो टाइप ऑफ पाश्चुराइजेशन है, पाश्चुराइजेशन पढ़ा था अपन ने, एक तो होता है लो टेम्परेचर लॉन्ग टाइम और एक होता है हाई टेम्परेचर शॉर्ट टाइम, ठीक है, दोनों पढ़े थे। तो लो टेम्परेचर लॉन्ग टाइम में कितना होता है, लो टेम्परेचर तो कितना है 63 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, और लो टाइम कितना, लॉन्ग टाइम कितना है 30 मिनट। तो देखिए इसका आंसर कौन सा ऑप्शन होगा, 30 डिग्री सेंटीग्रेड, ये तो गलत हो गया, 63 डिग्री सेंटीग्रेड और 30 सेकंड, ठीक है, टेम्परेचर सही है परंतु यहाँ पे टाइम गलत है, तो ये गलत हो गया ऑप्शन। 63 डिग्री फारेनहाइट में दे दिया तो ये यहाँ पे गलत हो गया। 63 डिग्री सेंटीग्रेड एवं 30 मिनट, तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो गया, डी हो गया, 63 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 30 मिनट, ये होता है एल टी एल टी में। जबकि एस टी एस टी में क्या होता है, हाई टेम्परेचर होता है शॉर्ट टाइम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्टेरिलाइजेशन के लिए सही है। स्टेरिलाइजेशन क्या होता है जानते हैं अपन सभी लोग, ठीक है, कि दूध में माइक्रो ऑर्गेनिज्म और उनके स्पोर्स को ख़त्म करना क्या कहलाता है, स्टेरिलाइजेशन कहलाता है। अब इसके लिए क्या पढ़ा था अपन ने, स्टेरिलाइजेशन के लिए क्या होना चाहिए, 115 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 15 मिनट और 130 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 1 सेकेंड, दो कंडीशंस पढ़ी थी अपन ने। यहाँ पे देखिए ऑप्शन में क्या क्या दे रखा है अपने को, 115 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 15 मिनट सही बात है, 130 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 10 सेकंड ये गलत बात है, 130 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर 1 सेकंड ये भी सही है। तो इसका उन, आप आंसर क्या कर देंगे अपन, ऑप्शन डी, ए व सी बोथ दोनों सही है, ठीक है। 115 डिग्री सेंटीग्रेड 15 मिनट के लिए हो सकता है, और अगर टेम्परेचर 130 डिग्री सेंटीग्रेड है तो उसका टाइम कितना हो जाएगा, एक सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऑटोक्लेव के लिए सही है। ऑटोक्लेव क्या होता है? स्टेरिलाइजेशन के लिए काम में लेते हैं अपन। ऑटोक्लेव के बारे में क्या पढ़ा था अपन ने कि इसमें हीट अंडर प्रेशर होती है, स्टीम होती है इसमें, ठीक है, गर्म भाप होती है और प्रेशर भी होता है। तो देखिए इसमें टेम्परेचर कितना पढ़ा था अपन ने, 121 डिग्री सेंटीग्रेड पढ़ा था, प्रेशर पढ़ा था 15 पाउंड का यानी 15 एल बी एस, और टाइम पढ़ा था अपन ने इसमें 30 मिनट, ये पढ़ा था अपन ने ऑटोक्लेव के लिए। तो 121 डिग्री सेंटीग्रेड 30 मिनट सही बात है, 121 डिग्री सेंटीग्रेड 15 एल बी एस ये भी सही बात है, 15 एल बी एस का प्रेशर फॉर 30 मिनट ये भी सही बात है। तो इसका आंसर क्या कर देंगे अपन, ऑप्शन डी सभी सही है, ठीक है, ऑटोक्लेव के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूध में उपस्थित फैट ग्लोब्यूल्स को तोड़ने के लिए उपयोगी है। दूध में उपस्थित फैट ग्लोब्यूल्स, ये अपन जानते हैं कि अगर दूध को स्टोरेज करेंगे तो उसमें जो फैट होती है वो एक जगह इकट्ठी होकर ग्लोब्यूल्स बना लेती है। ग्लोब्यूल्स की साइज क्या हो जाएगी, टाइम के साथ बढ़ती रहती है, ठीक। अब उनको छोटी छोटी ग्लोब्यूल्स में तोड़ने के लिए क्या काम में ले रहे थे अपन, होमोजिनाइजेशन काम में ले रहे थे। होमोजिनाइजेशन करने वाली जो मशीन होती है, देखिए होमोजिनाइजेशन करने वाली मशीन को क्या कहा था अपन ने, होमोजिनाइजर कहा था, ठीक है। सेंट्रीफ्यूज क्या काम करती है, क्रीम सेपरेट के काम में आती है। होमोजिनाइजर क्या करता है, होमोजिनाइजेशन करता है, जो बड़ी फैट ग्लोब्यूल्स को छोटी फैट ग्लोब्यूल्स में तोड़ने का काम करता है। मिल्क सेपरेटर, इसमें भी ये क्या है, क्रीम सेपरेट करने के ही काम में लेते हैं अपन, ठीक है, क्रीम सेपरेटर होता है ये। और कॉम्बैट क्या है, कम्बैट ये क्या होता है, कंटिन्यूस बटर मेकिंग मशीन होती है, कॉन्टी मैप जिसे बोला था अपन ने, ठीक है, ये मिसप्रिंट है, कॉन्टी मैप है वो, जो कि क्या है, कंटिन्यूस बटर मेकिंग मशीन होती है। तो इसका आंसर क्या कर देंगे अपन, होमोजिनाइजर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब दूध के होमोजिनाइजेशन के बाद फैट ग्लोब्यूल्स की संख्या बढ़ जाती है, ठीक है। अभी अपन ने देखा पिछला क्वेश्चन कि होमोजिनाइजेशन क्या होता है, दूध की बड़ी फैट ग्लोब्यूल्स को छोटी फैट ग्लोब्यूल्स में तोड़ना है। अब छोटी फैट ग्लोब्यूल्स में तोड़ेंगे, यानी जैसे अपन ने दूध को होमोजिनाइजर में डाला, मशीन के अंदर डाला, तो उसका होमोजिनाइजेशन होगा और बड़ी फैट ग्लोब्यूल्स क्या होगी, छोटी फैट ग्लोब्यूल्स में टूट जाएगी। तो ये क्या पूछना चाहता है कि होमोजिनाइजेशन से पहले जो फैट, फैट ग्लोब्यूल्स थी और होमोजिनाइजेशन के बाद जो फैट ग्लोब्यूल्स हैं उनकी संख्या में कितना फ़र्क हो जाता है, ठीक है। होमोजिनाइजेशन के बाद क्या होगी, फैट ग्लोब्यूल्स छोटे होगी तो उनकी संख्याएं, संख्या बढ़ जाएगी, फैट ग्लोब्यूल्स की संख्या बढ़ेगी, तो कितने गुना बढ़ती है, तो इसका आंसर क्या होता है, दस हज़ार गुना बढ़ती है भैया, ये याद रखना है अपने को, ठीक है। तो ये गलत हो जाएंगे, आंसर क्या हो जाएगा, सी। तो आज की क्लास में क्या पढ़ा अपन ने, विभिन्न प्रकार के डेयरी उपकरण से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे अपन ने। अब ये डेमो वीडियो मान लीजिए इस तरह का, आगे अगर ये वीडियो सक्सेसफुल रन करता है, आगे चलता है, लोग इसे पसंद करेंगे तो और अच्छे वीडियो डालूंगा मैं जहाँ पे क्वेश्चंस की संख्या ज़्यादा होगी और अच्छे क्वेश्चंस होंगे, ताकि आपके पास अच्छे क्वेश्चंस का संकलन हो सके। Thank you.